हे गाइस, मैं हूँ सीमा और DAAWAT चैनल पर आप सभी लोगों का मैं बहुत बहुत दिल से स्वागत करती हूँ। तो आज का जो वीडियो होने वाला है बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है गाइस, क्योंकि आज मैं आपके साथ 10 ऐसी baking tips या जो आइसिंग टेक्निक्स होते हैं, आइसिंग टिप्स होते हैं, वो आपके साथ शेयर करूँगी, जो आप लोग अगर बिगनर है, केक सीखना चाहते हैं, बढ़िया से कम से कम टाइम में अच्छे से केक बनाना चाहते हैं, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। चलिए baking tips का ये वीडियो जल्दी से शुरू करते हैं। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगता है, पसंद आता है ना, तो प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट, शेयर और DAAWAT चैनल पर अगर आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलिए। चलिए शुरू करते हैं। तो हमारी पहली टिप ये रहेगी, जब भी आप लोग कभी भी मैदे से केक बनाते हैं, स्पॉन्ज बनाते हैं, तो जो भी ड्राई इंग्रेडिएंट्स है जैसे कि maida, baking powder, baking soda या पिसी हुई चीनी या पाउडर शुगर, उन्हें आपको इस तरह से कोई भी स्टील की छलनी से छान लेना है। इससे क्या होता है, छानने से आपका जो सारी चीज़ें हैं उनमें अच्छे से एयर बबल्स तैयार हो जाते हैं, आपका केक सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनने में हेल्प होती है। तो इस प्रोसेस को ज़रूर कीजिए, आपका केक बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट, स्पॉन्जी और एरी बनने में हेल्प होगी। तो ये हमारी पहली टिप हो गई। हमारी दूसरी टिप cake baking के ही बारे में है गाइस। जब भी आप लोग इस तरह से केक का मोल्ड या स्टील का कोई भी डब्बा, टिफ़िन बॉक्स केक बनाने के लिए या बेक करने के लिए लेते हैं तो उसकी हाइट थोड़ी सी ज़्यादा ले लीजिए। या जब भी कभी आप बिगनर है या नए मोल्ड खरीदना चाहते हैं तो ज़्यादा हाइट वाला केक टिन खरीद लीजिए, क्योंकि इसमें आप थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी में भी केक बना सकते हैं। और अगर कई बार आपका केक थोड़ा सा ज़्यादा फूलता भी है तो केक का जो बैटर है वो फूलने के बाद केक टिन के बाहर बिल्कुल भी नहीं आएगा। तो जब भी कभी आप केक टिन खरीदने मार्केट जाते हैं या कोई भी टिन या मोल्ड आप लोग खरीदना चाहते हैं तो उसकी हाइट ढाई से तीन इंच ज़्यादा से ज़्यादा होनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखिए। देखिए ये जो मेरा केक टिन है इसकी हाइट थ्री इंचेस है, तो इसमें बहुत ही बढ़िया सा फूला हुआ केक बनता है। तीसरी baking टिप हमारी ये है कि जब भी कभी आप लोग प्रीमिक्स से केक बनाते हैं, देख सकते हैं मेरे हाथ में जो आपको स्पॉन्ज या केक दिखाई दे रहा है ये प्रीमिक्स से बना हुआ है, लेकिन इस तरह का सॉफ्ट और स्पॉन्जी केक बनाने के लिए आपको जो प्रीमिक्स है वो बिल्कुल भी लो क्वालिटी का नहीं लेना है। अच्छे से ब्रांडेड प्रीमिक्स अगर आप लेंगे तो बहुत ही बढ़िया सा स्पॉन्ज आपका तैयार होता है और खाने में भी बहुत ज़्यादा ये केक टेस्टी बनता है। तो ये गुडरिच या पिल्सबरी का केक प्रीमिक्स है जो मैं ज़्यादातर यूज़ करती हूँ। तो यहाँ पर चौथी टिप हमारी है आइसिंग के बारे में। जब भी आप लोग केक के लेयर्स कट कर लेते हैं, स्पॉन्ज को कट करते हैं, तो केक को अच्छी तरह से केक बोर्ड के ऊपर स्टेबल करने के लिए आपको केक बोर्ड के ऊपर क्रीम लगाना ज़रूरी है। और फिर इसके बाद आपको केक की पहली लेयर रखनी है। इससे क्या होगा गाइज, आपका जो केक बनेगा वो बिल्कुल भी केक बोर्ड से हिलेगा नहीं, अच्छी तरह से स्टेबल केक बोर्ड के ऊपर रहेगा।
और पांचवी हमारी टिप ये है गाइस कि जब भी कभी आप लोग वेनिला स्पॉन्ज या Chocolate sponge बनाते हैं, रेगुलरली दो ही ज़्यादातर हम लोग स्पॉन्ज बनाते हैं, एक तो होता है वेनिला और दूसरा होता है चॉकलेट। तो वेनिला फ्लेवर का जो स्पॉन्ज होता है उसे शुगर सिरप से आप लोग अच्छी तरह से सोक कीजिए, आपका स्पॉन्ज खाने में टेस्टी लगेगा। और जब भी कभी आप लोग Chocolate sponge, Chocolate cake बनाते हैं, उसे कट करते हैं, लेयर्स कट करते हैं, तो उसे ज़्यादातर शुगर सिरप से सोक कर लीजिए, ज़्यादा क्वांटिटी में शुगर सिरप ऐड कीजिए, क्योंकि जो Chocolate sponge होता है वो थोड़ा सा ज़्यादा शुगर सिरप सोक करता है और जल्दी से ड्राई होने के चांसेस होते हैं, तो इसे ज़्यादा आप शुगर सिरप से सोक कर लीजिए। और सिक्स नंबर की हमारी केक baking टिप ये है कि बहुत सारे लोगों का यही प्रॉब्लम है कि जब भी कभी वो केक बनाते हैं इस तरह से केक ऊपर से फट जाता है, तो ये क्यों होता है? तो गाइस ये इसलिए होता है, आप जो भी कोई बर्तन प्रीहीट होने के लिए या गर्म होने के लिए रखते हैं baking के पहले, तो आपका जो बर्तन है वो ज़्यादा गर्म हो चुका होता है, इसीलिए केक जब भी हम लोग कभी बेक करने के लिए रखते हैं ज़्यादा हीट की वजह से वो इस तरह से ऊपर से फट जाता है, प्लेन अच्छी तरह से फूलता नहीं है। तो ध्यान रखिए, जो भी कोई बर्तन आप प्रीहीट करते हैं उसे बहुत ज़्यादा धुआँ निकलने तक बिल्कुल भी प्रीहीट ना कीजिए, हल्का सा पाँच या दस मिनट तक आप प्रीहीट करके उसमें केक बेक कर सकते हैं। टिप नंबर सेवन हमारी ये है कि इस तरह से अगर ऊपर से आपका केक फट भी जाता है, सरफेस ऊपर से प्लेन नहीं भी आता है ना, तो आप इसे कट करके बिल्कुल भी ना फेंकिए गाइस, इसे आप केक बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। अगर इसका इस तरह से डोम शेप भी आता है तो ये केक की हाइट बढ़ाने के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से काम करता है। ये जो ऊपर की लेयर अभी हमने कट की है ना, इसे आप बस केक आइसिंग करते टाइम दूसरे नंबर पर या तीसरे नंबर पर ये लेयर रख दीजिए और उल्टी रख दीजिए, तो आपका केक का जो हाइट है वो भी बढ़ जाता है, केक अच्छे से टॉलर आपका तैयार हो जाता है। तो इसे बिल्कुल भी ऊपर से डोम शेप अगर केक का आया है तो इसे फेंकिएगा नहीं, इसे केक में आप लोग हाइट बढ़ाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हमारी टिप नंबर एट है, जब भी आप लोग केक की आइसिंग करते हैं, चाहे वो किसी भी फ्लेवर का केक हो, केक को इस तरह से क्रीम से कवर करने के बाद, पूरी तरह से आइसिंग प्लेन होने के बाद, फिनिशिंग होने के बाद आपको क्या करना है गाइस, केक रेडी होने के बाद आपको इसे 10 से 15 मिनट के लिए फ्रिज में छोड़ना है। इस तरह से 10 से 15 मिनट के बाद आपके जो केक के ऊपर की क्रीम होती है अच्छी तरह से सेटल होती है और बाद में जो डेकोरेशन या आइसिंग आप लोग करते हैं ना, वो बिल्कुल भी मेल्ट होने के चांसेस नहीं रहते। टिप नंबर नाइन हमारी खास बिगनर्स है या जो अभी अभी केक सीख रहे हैं, नए नए ही आपने अभी स्टार्ट किया है, उन लोगों के लिए है गाइस। आप लोग अगर केक की आइसिंग करते टाइम स्पैचुला से इस तरह से क्रीम लगाते हैं ना, तो थोड़ा सा आपको शुरुआत में हार्ड लगेगा। तो आप लोग क्या कर सकते हैं, आप लोग पाइपिंग बैग में क्रीम भरकर इस तरीके से आइसिंग कर लीजिए। आपको केक की आइसिंग बहुत ही जल्दी आप लोग सीखेंगे और बहुत ही ज़्यादा ईजी भी रहेगी।
तो लास्ट हमारी 10 नंबर की केक आइसिंग की टिप ये रहेगी, जब भी कभी आप लोग जेल केक या इस तरह से ड्रिपिंग वाला केक बनाते हैं, जिसमें हम लोग यूज़ करते हैं न्यूट्रल जेल या पाइपिंग जेल। तो न्यूट्रल जेल या पाइपिंग जेल की कंसिस्टेंसी आप लोगों ने देखी ही होगी, इस तरह से ये थोड़ा सा थिक होता है और इससे हम लोग डायरेक्टली अगर ड्रिपिंग करेंगे तो ये बिल्कुल भी अच्छी तरीके से केक के साइड्स में ड्रिप नहीं होगा। तो ड्रिपिंग के लिए आपको बस इसमें इस तरह से हल्का सा थोड़ा सा पानी मिलाना है और जो भी कलर वगैरह आप लोग यूज़ करना चाहते हैं इस तरह से मिलाकर आप लोग पाइपिंग बैग में ये जो कलर वाला थोड़ा सा हल्का सा लिक्विड जो न्यूट्रल जेल होता है उससे आप ड्रिपिंग का इफेक्ट बहुत ही अच्छी तरीके से दे सकते हैं। लेकिन इस न्यूट्रल जेल को या पाइपिंग जेल को आपको बहुत ज़्यादा पतला या बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं रखना है, इस बात का ध्यान रखिए। तो आज के इस वीडियो में जो भी मैंने 10 baking tips या आइसिंग टिप्स आपके साथ शेयर किए हैं गाइस, उनमें से आपको सबसे ज़्यादा और हेल्पफुल सा टिप कौन सा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और ये सारे baking tips और आइसिंग टिप्स यूज़ करके अच्छे अच्छे से केक बनाकर मुझे आप इंस्टाग्राम पे शेयर भी कर सकते हैं। हमारे DAAWAT चैनल की इंस्टाग्राम आईडी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो आप लोग केक के जो बने हुए आपके फ़ोटोज़ हैं वो मुझे शेयर कर सकते हैं। तो चलिए गाइज़, आज का वीडियो आपको पसंद आया है, हमेशा की तरह अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक कमेंट शेयर और DAAWAT चैनल पर अगर आप नए हैं ऐसे ही बहुत सारे वीडियोज़ देखना चाहते हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए मिलते हैं इसी तरह के एक नए से अलग से वीडियो के साथ, तब तक के लिए thanks for watching, take care.